लॉकडाउन के तीसरे चरण के दौरान छत्तीसगढ़ सरकार ने जनता की सहूलियत के लिए 11 मई से जरूरी चीजों की दुकानों के अलावा अन्य व्यवसायों को भी खोल दिया है। छत्तीसगढ़ में कोरोना मरीजों की संख्या काफी कम है और प्रदेश सरकार लगातार सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए जनता से अपील कर रही है और इस अपील का असर भी दिखाई दे रहा है। ऐसे में प्रदेश सरकार ने कुछ और दुकानों को खोलने की अनुमति दे दी है। कौन सी दुकानें कब और कितने समय तक खुली रहेंगी, इसकी जानकारी कुछ इस प्रकार है। फल, सब्जी, डेयरी और पनीर की दुकानें प्रतिदिन सुबह छः से दोपहर बारह बजे तक खुली रहेंगी। दूध के लिए प्रतिदिन सुबह छः बजे से लेकर बारह बजे तक और शाम चार बजे से छः बजे तक अनुमति दी गई है। मटन, मुर्गा, मछली और अंडा की दुकानें प्रतिदिन सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक खुली रहेंगी। दवा, अस्पताल और लैब प्रतिदिन 24 घंटे खुले रहेंगे। पेट्रोल पंप शहरी क्षेत्र में प्रतिदिन सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक खुले रहेंगे। पेट्रोल पंप बाहरी क्षेत्र के लिए प्रतिदिन 24 घंटे खुले रहने की इजाज़त दी गई है। थोक सब्जी मार्केट डुमरतराई, रावण भाटा और अनाज मंडी प्रतिदिन सुबह पाँच बजे से ग्यारह बजे तक खुली रहेंगी। पानी और वाटर कैन की दुकानें सुबह नौ बजे से बारह बजे तक खुली रहेंगी। गैस एजेंसी और पीडीएस की दुकानें प्रतिदिन सुबह नौ बजे से तीन बजे तक खुली रहेंगी। मिठाई और बेकरी सोमवार से शुक्रवार तक सुबह नौ बजे से तीन बजे तक खुली रहेंगी। बाइक, कार सर्विसिंग और रिपेयरिंग की दुकानें सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक खुली रहेंगी। कृषि सामग्री, उपकरण, खाद बीज, हरा चारा, पशु चारा की दुकानें सोमवार से शुक्रवार तक सुबह नौ बजे से लेकर तीन बजे तक खुली रहेंगी। ऑटो एवं agro, industrial parts, electricals, plumber, automobile service centre, IT, cable repair, tyre shop सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे से तीन बजे तक खुली रहेंगी। किराना स्टोर सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को खुलेंगी। सुबह नौ बजे से लेकर तीन बजे तक ये दुकानें खुली रहेंगी। Hardware, paint, sanitary, tiles, cement, लोहा, जूता, कपड़े की दुकानें सोमवार और गुरुवार सुबह नौ बजे से तीन बजे तक खुली रहेंगी। इलेक्ट्रिकल्स, ऑप्टिकल्स, स्टेशनरी, कूलर, पंखा, आरओ और वाटर फिल और वाटर फिल्टर की दुकानें मंगलवार और शुक्रवार को सुबह नौ से दोपहर तीन बजे तक खुली रहेंगी। सरकार ने इस बात की पहले ही घोषणा कर दी है कि शनिवार और रविवार को पूर्णतः लॉकडाउन रहेगा। सरकार ने ज़्यादातर व्यवसायियों को व्यवसाय करने की छूट दी है। आर्थिक तंगी से जूझ रहे बाजार के लिए यह एक अच्छी खबर है, लेकिन अभी इसमें और सुधार होना बाकी है।
पान दुकानों पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है, जबकि यह एक छोटा व्यवसाय है और कई लोग इस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। इस व्यवसाय के खोले जाने के लिए अभी भी अनिश्चितता बनी हुई है। शायद यही वजह है कि इस व्यवसाय को करने वाले लोगों ने साग सब्जी की दुकानें खोल ली हैं। बहरहाल धीरे धीरे सही सरकार का यह कदम उचित कहा जा सकता है, लेकिन चुनौती भी सामने है। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करवाने के लिए पसीने भी बहाने होंगे। Bureau report, DNX news, Raipur.